तुम्हें क्या हुआ मिन्टू? मैंने अपनी जारी चोकलेट्स और स्वीट्स डॉली को दे दी क्यूं? क्यूंकि उसने मेरी बहुत तारीफ की तो डॉली ने तुम्हें मख़न लगा दिया मख़न लगा दिया मतलब चलो मैं तुम्हें चालाक लूमड़ी और कव्वे की कहानी सुनाता हूँ उससे तुम्हें पता चल जाएगा एक दिन सुबह सुबह एक कव्वे को एक टेस्टी चीज का पीस मिला जो एक खिड़की के पास रखा था वाउ आज तो मेरा लकी डे है मुझे तो चीज खाना बहुत पसंद है वो पेड़ की डाल पर जाकर आराम से बैठ गया जैसे ही वो उस चीज को खाने वाला था उसे एक प्यार इजी आवाज सुनाई दी गुट मॉर्निंग माइ फ्रेंड तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो कववे ने आसपास देखा तो उसे एक लोम्री दिखी जो उसे पेड़ के नीचे खड़ी थी लोम्री ने कहा तुम्हारे फेड़स बहुत सिल्की है और चूच तो बहुत ही चमकदार और शाप है तुमसे सुन्दर कववा मैंने आज तक नहीं देखा है कववा लोम्री की जूटी तारीफ से इतना खुश हो गया कि उसे लगा वो सच बोल रहे है लोम्री ने चाला कीसे कहा आई विश मैं तुम्हारा गाना सुन सकती मैं अपनी सारी दूस्तों को तुम्हारी खुबसूर्ती और प्यारी आवास के बारे में बताऊंगी और फिर वो दूसरी तरफ मुड़ गए जैसे कि वापस जा रही हो कववे से ये खुशी बरदाश्ट नहीं हुए और उसने सोचा कि वो लोमडी को अपनी आवास सुना कर ही रहेगा जैसे ही उसने गाने के लिए अपना मूँ खोला उसकी चोंच से चीज नीचे जमीन पर गिर गया उसी समय लोमडी ने जट से जीज लिया और खा गई याम ये तो बहुत टीस्टी है फिर लोमडी में कववे से कहा तुम तो बुद्धू हो जूठी तारीफ से तुम आराम से बुद्धू बन गए मुझे तो सिर्फ चीज चाहिए था और वो मुझे मिल गया बेचारे कववे को लगा कि वो कितना बुद्धू है कि वो चालाक लोमडी की जूठी तारीफ में आ गया तो समझी मिंटू हमें हमेशा उनसे बचकर रहना चाहिए जो अपने फाइदे के लिए हमारी जूठी तारीफ करती है सही कहा मैंने भी अपनी पसंदिदा चॉकलेट्स दे दी ठीक उस कवे की तरह जो इस कहानी में था